हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं फिर से किचन और घर से रिलेटेड कुछ टिप्स लेकर आई हूँ। आशा करती हूँ ये सारे टिप्स आपको ज़रूर काम आएँगे। और साथ ही साथ हम देखेंगे कि जूते को मोजा पहनाना क्यों ज़रूरी है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए बिना देरी किए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। शर्ट्स में बटन लगाने में कभी-कभी बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, क्योंकि इसके जो काज होते हैं ना बहुत छोटे होते हैं। खासकर जो नए शर्ट्स होते हैं या कॉलर एरिया में या हाथ के जो एरिया होते हैं ना, वहाँ पर बटन लगाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। कभी-कभी तो नाखून इतने ज़्यादा दर्द होने लग जाते हैं, टूट भी जाते हैं, क्योंकि जो उसका काज है जल्दी निकलता नहीं रहता है उसमें से बटन। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक छोटी सी टिप आप यूज़ कर सकते हैं। आपको यहाँ पर लेना है सेफ्टी पिन और सेफ्टी पिन को इस तरीके से बटन में इंसर्ट कर देना है। उसके बाद आप काज में इस तरीके से सेफ्टी पिन को निकाल कर और इस तरफ आप उसको खींच लीजिए, तो बहुत ही आसानी से जो बटन होता है ना वो इधर चला आता है और ईज़िली जो है आप बटन को लगा सकते हैं। खासकर ये वाली टिप आप बच्चों को बता सकते हैं, क्योंकि उन्हें भी बटन लगाने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। या फिर जो नए शर्ट्स होते हैं ना, उनमें हम ये वाली ट्रिक को यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि उनके जो नए वाले शर्ट के जो काज होते हैं बहुत छोटे होते हैं। पुरानी शर्ट में तो ये भी होता है कि हम लगाते लगाते उसके जो काज होते हैं वो बड़े हो जाते हैं, लेकिन न्यू शर्ट होती है उसके कॉलर वाला जो होता है बटन वो बिल्कुल भी लगता नहीं रहता है। तो इस ट्रिक से आप ये वाली प्रॉब्लम को अपनी सॉल्व कर सकते हैं। और अगर ये वाला टिप आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। कई बार ऐसा होता है खाना बनाते बनाते हमारी जो है उंगली जल जाती है, या फिर बच्चों ही के है कि कभी जैसे जल गई या फिर थोड़ा सा कट सा आ जाता है, तो वहाँ पर आप इस तरीके से आटा गूँथा हुआ हमारे पास रहता ही है, अगर नहीं है तो आप झटपट थोड़ा सा इस तरीके से आटे को गूँथ लीजिए और इस तरीके से थोड़ा सा फैलाने के बाद आप यहाँ पर ले लीजिए पेस्ट, जो वाइट पेस्ट आता है ना वो यहाँ पर यूज़ करिएगा, जेल वाला पेस्ट यहाँ पर नहीं, ये जो वाइट वाला होता है ना यही। तो इसको थोड़ा सा इस तरीके से आटे पर लगाकर और फैला लीजिए। उसके बाद आप जहाँ पर भी जल गया है फिंगर वहाँ पर इसको लगा दीजिए। तो जो आटा होता है और उसमें ये कोलगेट, इसकी तासीर बहुत अच्छी ठंडी होती है, तो ये जो जलन होती है ना वो बहुत हद तक उससे कंट्रोल हो जाती है और जो फफोले वगैरह जो पड़ने वाले होते हैं वो भी बिल्कुल नहीं पड़ते हैं। तो इस तरीके से जब भी स्किन पे कहीं से जल जाए तो आप आटा और ये कोलगेट को यूज़ कर सकते हैं और अपने जो स्किन जो है उसमें फफोले पड़ने से रोक सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये वाला टिप भी आपको ज़रूर काम आएगा। तो चलिए देख लेते हैं आज का हमारा अगला हैक कौन सा है। हमारे किचन में यूज़ होने वाले ये जो चाकू होते हैं, कैंची वगैरह जो होते हैं, इनको हम यूज़ करते करते इसकी जो धार होती है ना बहुत ज़्यादा मोटी हो जाती है, जिसके बाद कुछ भी कटिंग करना अच्छे से पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो इसको हम लोग तेज़ कराने के लिए बाहर ले जाते हैं, जिसमें हमारे खर्च होते हैं पैसे। तो इसको आप तेज़ आसानी से घर में कर सकते हैं। उसके लिए आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं इस तरीके का एक नेल पेंट। आप इसके बैक साइड में देखते होंगे थोड़े से खाँच टाइप के बने रहते हैं, तो उससे है ना इस पे नाइफ़ पर इस तरीके से रब करिएगा, रगड़िएगा थोड़ी देर तो चाकू जो होता है ना बहुत ही अच्छे से तेज़ हो जाता है। सिर्फ नेल पेंट नहीं, आप कोई भी कांच के या फिर जो कप वगैरह जो होते हैं ना चीनी मिट्टी के, तो उससे भी आप इसको इस तरीके से रब करिएगा ना तो इसकी धार बहुत अच्छे से तेज़ हो जाती है, चाहे वो चाकू हो या कैंची हो। तो इस तरीके से बस कुछ सेकंड आप इसको रब करिए तो बहुत ही अच्छे से ये तेज़ हो जाती है। तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, उम्मीद करती हूँ ये वाला टिप भी आपको ज़रूर काम आएगा। दोस्तों अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। मैं अपने चैनल पे ऐसे ही यूज़फुल वीडियोज़ लेकर आती रहती हूँ। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं आज का हमारा अगला हैक कौन सा है। सर्दियों में सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है इस तरीके के जो मोटे वाले जैकेट्स होते हैं ना, इनको अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करने के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्पेस भी लेते हैं और अगर हम इसको अलमीरा में सीधे सिंपल तरीके से फ़ोल्ड करके रखते हैं ना तो इसकी जो फोल्डिंग है ना वो ख़राब हो जाती है। तो आज इसकी फोल्डिंग बहुत ही अच्छे से आपको बताने वाली हूँ, जिसको यूज़ करने के बाद इसकी फोल्डिंग आप बहुत ही अच्छे से कर पाएंगे। तो आपको करना क्या है, जैकेट के जो नीचे वाला हिस्सा है ना, इस तरीके से हाफ करके उसको ऊपर की तरफ निकाल लीजिए, जैसा कि आप देख सकते हैं। उसके बाद इसके जो स्लीव्स है ना वो इस तरीके से अंदर इस इसमें डाल दीजिए, जो हमने बैक में फोल्ड किया है ना उसमें। तो दोनों स्लीव्स को हमें इसके अंदर इस तरीके से डाल देना है। उसके बाद ये जो नेक वाला एरिया है ना, हल्का सा नीचे की तरफ फोल्ड करिए। उसके बाद ये जो पूरा ऊपर का बचा हुआ है ना, अंदर पीछे के साइड एक पॉकेट टाइप का बन जाता है, उसमें हमें इसको इंसर्ट कर देना है। तो कुछ इस तरीके से हम इसमें रख देंगे तो बहुत ही अच्छे से ये फोल्ड हो जाता है। इसकी फोल्डिंग भी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। इस तरीके से फोल्ड करके आप कहीं भी इसको ले जा सकते हैं, कहीं भी अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं तो इस तरीके से अपने जैकेट्स को अगर आप अरेंज करके फोल्ड करके रखेंगे ना तो कम जगह में ढेर सारी जैकेट्स जो हैं वो आपकी आ भी जाती हैं। तो I hope ये वाला ट्रिक भी आपको ज़रूर यूज़फुल लगा होगा। दोस्तों कई बार आपने देखा होगा इस तरीके के जो गुड नाइट जो होते हैं ना, उसके जो रिफिल्स होते हैं अगर ख़त्म हो जाते हैं तो कभी कभार हमारे पास होता है कि हमारे पास दूसरी रिफ़िल है नहीं, तो हमें मैक्सो वगैरह जलाना पड़ता है, या फिर अगर मैक्सो भी नहीं है तो उस वक्त हम क्या करें। तो आपको यहाँ पर लेना है कपूर। कपूर की गोली आप एक ले लें और इस तरीके से इसका आप यूज़ करिएगा ना तो यकीन मानिए आपको जो मच्छर वगैरह जो शाम में बहुत आ जाते हैं उससे काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। तो आपको करना क्या है, ये वाला जो ऊपर वाला होता है ना, इसको आप इस तरीके से स्विच बोर्ड में लगा दीजिए। उसके बाद इसका जो ये होल होता है ना, जो हमने कपूर की टिकिया एक ली है, बस ये जो होल है उसके ऊपर हमें इस तरीके से उसको रख देना है। उसके बाद आप देखिएगा दोस्तों बहुत ही अच्छे से पूरे घर में एक जो ये कपूर की फ्रेगरेंस है वो मीठी मीठी सी फैल जाएगी और जो मच्छर है ना वो बिल्कुल भी नहीं आएंगे। तो कभी इमरजेंसी में अगर आपके पास रिफ़िल नहीं है या फिर मैक्सो वगैरह नहीं है, अगरबत्ती वगैरह नहीं है, तो एक बार इसको यूज़ करके देखिएगा। बहुत ही कारगर ये नुस्खा है, एक बार इसको ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। मुझे पर्सनली बहुत ही अच्छा लगा, मैंने एक बार इसको यूज़ किया था तो ये बहुत ही काम आया था, तो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर करूँ। उम्मीद करती हूँ ये वाला टिप भी आपको ज़रूर पसंद आया होगा। तो चलिए देख लेते हैं आज का अगला हैक कौन सा है।
दोस्तों, ये वाली जो ट्रिक है ना, आपको बहुत काम आने वाली है। अक्सर हम लोग जूते जब पहनते हैं ना, उससे पहले मोजे अपने पैरों में पहनते हैं, पर आज हम इन मोजों को जूते में पहनाने वाले हैं। इनके जो ये अंदर वाले सोल्स होते हैं ना, आप देखते होंगे जैसे ये पुराने जूते हो जाते हैं तो ये घिस से जाते हैं, जिसके बाद ये हमारे पैरों में बहुत ज़्यादा जो इसका सोल है जूते का, वो चुभने लग जाता है या फिर हमारे एड़ियों में काफ़ी ज़्यादा दर्द होने लग जाता है। तो ये जो सोल जो अगर पुराने हो गए हैं, पतले हो गए हैं, घिस गए हैं, तो आप एक पुराना मोजा लीजिए और इस तरीके से उसमें उसके ऊपर पहना दीजिए। तो एक तो ये बहुत अच्छा सा सोल हमारा यहाँ पर बनकर तैयार हो जाएगा और जो घिस गया था वो बिल्कुल भी पता भी नहीं चलेगा कि वो घिस चुका है। और इस तरीके से सॉक्स डालने पर क्या होता है कि हमारे पैरों में बहुत ही अच्छी सी गर्माहट भी रहेगी। तो इस तरीके से अगर पुराना मोजा आपके पास है और आपके जूते के जो ये सोल होते हैं ना अंदर वाले अगर घिस गए हैं तो एक बार इस ट्रिक को यूज़ करके देखिएगा। तो इस तरीके से हमारे जो पुराने जूते जो होते हैं जिनके सोल घिस जाते हैं वो भी हम ठीक कर सकते हैं और प्लस हमारा जो ये पुराना मोजा होता है वो भी यूज़ में आ जाता है। तो उम्मीद करती हूँ ये वाला टिप भी आपको ज़रूर यूज़फुल लगा होगा। तो चलिए देख लेते हैं आज का अगला है कौन सा है। इस तरीके की हनी की शीशी जो होती है जब भी खाली हो जाता है तो हम इसको फेंक दिया करते हैं, डिस्कार्ड कर देते हैं, लेकिन इनको भी बहुत ही अच्छे से हम लोग यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इसका जो क्वालिटी होता है ना बहुत ही अच्छा होता है और स्पेशली ये कांच का होता है तो हमारे बहुत सारे कामों में यूज़ हो जाता है। तो इसमें क्या होता है कभी कभार अंदर स्मेल रह जाती है, हनी की हो या फिर कभी जैसे अचार ही की शीशी होती है तो उसमें अगर हम अचार खाली हो जाता है उसको अच्छे से वॉश कर देते हैं फिर भी उसके अंदर से अचार की स्मेल रहती ही है। तो उस स्मेल को दूर करने के लिए यहाँ पर आपको लेना है लौंग, दो तीन लौंग ले लीजिए और इस तरीके से गैस ऑन करके उसको गर्म कर दीजिए। उसका जो धुआँ होता है ना उसके बाद आप ये जो बर्नी होती है ना उसके ऊपर इस तरीके से पलट कर रख दीजिए, तो बर्नी के अंदर उसका जो धुआँ है अच्छे से वो भर जाएगा। उसके बाद दस पंद्रह सेकेंड के लिए आप रहने दीजिए, फिर आप उसको हटाइए तो देखिएगा अंदर की जो भी अचार हो या फिर शहद की स्मेल जो होगी ना वो अच्छे से ख़त्म हो जाती है, रिमूव हो जाती है। तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। उम्मीद करती हूँ ये वाला टिप भी आपको ज़रूर काम आएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो मैं यहीं पर एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आज के सारे टिप्स और ट्रिक्स आपको ज़रूर यूज़फुल लगे होंगे। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। कल फिर मिलती हूँ ऐसे ही कुछ यूज़फुल वीडियोज़ के साथ, कुछ नए टिप्स और ट्रिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Good bye.